Hello students, आज हम मनुत से part 8 पढ़ेंगे, part का नाम है A, स्वर और मात्रा, जिसमें बारिश की रिशू और एक पार्ट है बारिश की रिशू और एक फुटी सी कविता में है, रे गार्ड़ सबसे पहले हम A की मात्रा पढ़ेंगे, किसकी मात्रा पढ़ेंगे? A की मात्रा, A, A से कौन कौन से शब्स होते हैं? एक, एडी, एकला, एकता, एशिया, एकतारा, एल्दम, आये, गए यानि A से कौन कौन से सब्सक्ते हैं? एक, एडी, एकता, एशिया, एकतारा, एल्दम, आये, गए अब आये, नीचे कुछ सब्सक्तों को भी पढ़ते हैं पेड, शे, मेला, केला, रे, गाडी पढ़ो और बोलो खेत, रेत, बेर, देर, मेज, बेटा, सेना, देना, बेला, खेला, सवेला, नेवला, करेला, जलेवी, सरेली आये, इन सब्सक्तों को फिर दोगराते हैं खेत, रेत, बेर, देर, मेज, बेटा, सेना, देना, बेला, खेला, सवेला, नेवला, करेला, जलेवी, सरेली बोलो और लिखो, कपड़े, मेवा, करेला, सेना, आप इन सब्सक्तों को इन सब्सक्तों को रख कॉपी में बोल कर लिखेंगे प्रस्तों इन बड़ों से एक-एक शब्दे लिखो के से केला, बे से बेला, मे से मेला, पे से पेड, रे से रेल, बे से वेटा प्रस्ती, चित्रों के नाम लिखो, यह कुछ चित्र दिये गए हैं, उन चित्रों के नाम लिखना है रेल, जलेवी, करेला, खेला, प्रस्त चार, रेल के विखों में एक-ए मात्रा के शब्द चुंकर लिखो यानि आपे रेल बना है और इन टिपों में आपको एकी मात्रा चुंकर शब्द लिखने हैं और वो सब्द बाहा है, उपर विकर्द दिया गया है, उन विकर्दों में से चुंकर आपको रेल के टिब्दे में लिखना है जैसे खठेरा, नेवला, मेला, बेशन, रेशन, अब आएए, हम कहानी पढ़ते हैं, कहानी का नाम है बारिश की रितु, क्या है बारिश की रितु या एक छोटी सी कहानी है सेजर और राजिस मेरट में रहते थे, वे रेल काड़ी से जहरागु अपने दादा जी की खर जाते हैं, कहा जाते हैं देहरागु रेल काड़ी की गती तेज थी, यानि कि गती यानि कि जो चार सा उसका चलने का जो ठन था, वो बहुत तेज था, बैसे भी रेल काड़ी जो रहते हैं, बहुत तेज चलनी है खेत और पेड पीछे छूट रहे थे, जब हम लेल काड़ी के बैटते हैं, तो जैसे पेड होते हैं, या लास्ते के जो चीज़ जम्पो देखता है, वो कैसा लगता है, या ऐसा लगता है कि को इस सामा जो है, पीछे हमारा छूट रहा होता है, तो वली आपने बताया है, खेत और पेड पीछे छूट रहे थे, देहरा दूर आ गया, वे घर आके, अब वो देहरा दूर पहुच जाते हैं, और देहरा दूर इस्टेशन से पूपके अपने घर जाते हैं, दादा जी ने पेशन का हल्वा जलेबी और पेड़े बनाया थे, दादा जी ने क्या बना बच्छों के लिए रेषन का हरुआ जलेवी और पेडा बनाया था समने खूब मज़े से खाये समने बच्छों ने और अन्य सदसे में भी मिलकर उस बिट्पून मिठाये को बहुत मज़े से खाये मेले में कई जूले थे मेले में कई जूले थे सेजर और राजिस बड़ी जूले पर जूले मेले में कई जूले थे और सेजर और राजिस जो है मेले के बड़ी जूले में जूले केले सेब और बेर खरिदे उन्होंने क्या खरिदा केले सेब और बेर खरिदा सेजर ने एक वुडियावी मेला कुल कर सक खोशिक खोशिक धर वापस आ रहे ही सेजर ने सबुडियावी करेMaster यानि कहने का अत्य है कि दादा जी और बच्चे जो है उन्होंने मेले का आनद उखाया उन्होंने मेले में कुमा और घेट सारा सामान खरें तरो फिर वापस अपने घर आए तो अब आएए अभ्यासन देखते हैं पाठ में आए एक ही माता के शब्द बोलो समाल लेवाले शर्ट बोलो जैसे बेर तो बेर के समाल लेवाले शर्ट कौन कौन से हैं खेल तेर देर के समाल लेवाले शर्ट कौन कौन से हैं बेर भेर छेना चेना के समाल लेवाले शर्ट कौन कौन से हैं देना लेना सहेली सहेली के लेवाले शर्ट कौन से हैं पहेली हबे एक शक्त में उतना दो सेजद और राजेस कहा रहते थे मेरट में दादाजी का घर कहा था देहरा दुद दादाजी के साथ कहा गए मेला देख रहे सेजद मेले से क्या लिया बुईया प्रस्द 3 में सही और गलत है यानि कि यहां में कुछ वाके दिये गए है उनमें से आपको सही वाके पर सही का विश्चिन लगा रहा है और गलत वाके पर गलत का चेदर लगा है प्रस्द 3 में आपको समाल लेवाले शब लिखने हैं प्रस्द 4 शब्द चुट्र सही जदब पर लिखो इसमें कुछ शब्र दिये गए है और जज़े एकार उकार उकार घीकार घीकार यानि कि उस सब्दों को आपको ढूर्ण कर सही मांक्राओं के साह गए प्रस्द 5 जैसे मुर्गा तो मुर्गा में हम जब एकार लगा है तो क्या बन जाएगा मुर्गे केला केले इसी तरह से अले शब्दों को भी आप एक ही मांक्रा लगा कर पूरा करेंगे कष्ट नाम चुप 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 करके ध्वनी निकालती हुए वह दिस गाल रही है और वां सबको कहह लहाँ है कि आगे से हट जाना हाई बच जाना भाई यानि तो हट जाओ और बच जाओ अपने आपको कचार लिए चुप-चुप-चुक गाड़ी कैसे आई चुक-चुप-चुप करते भी आdown है जब गाड़ी चलती है तो उसके से क्या निकलता है काला धुमा निकलता है फक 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 सोर बचाती है और वो पैशा सोर निकालती है फक फक सोर निकालती है गाड़ी आई गाड़ी आई आगे से हट जाना थाई यानि कि गाड़ी आ लगी है तो हट जाओ और अपने आपको बचा दो तो बच्चों आप इस कवीता को यानि में गाड़ी कवीता को याद करेंगें ध़्य बाद